दोस्तो इस वीडियो के अंदर हम जिन चार शेर्स के बारे में बात करने वाले हैं इन चारों शेर्स को लेकर SM लिस्टर से जुड़ी बहुत बड़ी अपडेट्स यहाँ पर निकल कर आ रही है अगर आपने भी FL India Limited, हिंदुस्तान फूड, साधी साथ, HFCL और Tejas Network के अंदर अगर investment कर रखा है तो इस वीडियो को miss बिल्कुल भी मत करिएगा क्योंकि यहाँ पर आपको में complete genuine information प्रोवाइट करना हूँ जो ACM Lister से जुड़ी यहाँ पर निकल कर आई है और साथ ही साथ, कौन सी dates यहाँ पर आपके लिए important होने वाली है तो चलिए दूस्तों वीडियो को start करते हैं बिना किसी देरी के, उसके बिले यदि अपने चैनल पर first time विजिट के आई तो चैनल को subscribe करना और bell icon को press करना बिल्कुल भी मत भूलेगा सबसे बिले बात कर लेते हैं FL India Limited के बारे में FL India Limited को लेकर दो बड़ी updates यहाँ पर निकल कर आ रही है सबसे बिली updates के बात करें तो FL India Limited अब हमें ASM लिस्ट से बाहर होते हुए यहाँ पर देखने को मिल रहा है मैं आपके साथ complete genuine information share करने वाला हूँ with proof भी आपको दिखाऊंगा कैसे यहाँ पर updates यहाँ पर ASM लिस्ट से जूड़ी निकल कर आई है उसके बिले एक और update की बात करें तो जैसा कि आपको बताए कि FL India Limited के अंदर आपको split देखने को मिल रहा था याना कि जो number of shares यहाँ पर increase होने वाले हैं split के बाद में वो demate account के अंदर show होना start हो गए है तो नीचे comment section box में लिकर जरूर बताएगा कि क्या आपको भी split का benefit मिल चुका है यह बात कर लेते हैं FL India Limited की performance के बारे में उसके बात बात करेंगे SM Lister से जुड़ी क्या update निकल कर आई है तो अगर FL India Limited के अगर आप पिछले एक महिने की performance देखेंगे तो पिछले एक महिने के अंदर ये shares लगबग 23% तक के multi bigger returns अपने investor को बना कर दे चुका है अगर आप इसके पिछले एक साल का chart button check करेंगे तो पिछले एक साल में 100% से भी ज़्यादा क्या return यहाँ पर FL India Limited बना कर दे चुका है अब मैं आपके साथ update शेर करूँ कि FL India Limited को लेकर यहाँ पर क्या बड़ी updates निकल कर आई है SM Lister से जुड़ी तो आप यहाँ पर देख सकतें NSE की जो official price release यहाँ पर निकल कर आई है वो मैंने आपके सामने open कर लिए जिसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यहाँ कि कुछ company को SM Lister के अंदर stage 2 से stage 1 के अंदर transfer किया गया है और अगर आप यहाँ पर company का नाम देखेंगे तो यहाँ पर आपको 90 नंबर पर FL India Limited का भी नाम देखने को मिल रहा है और यह कब से effective होने वाली है 11 October 2021 से यह सभी चीज़े effective होने वाली है यानि कि finally आपको जो FL India Limited का shares long term की stage 2 के अंदर देखने को मिल रहा था साथ ही साथ अगर एक ओर shares के बारे में बात करें जिसका नाम है हिंदूस्तान Foods Limited याने की NDA हिंदूस्तान Foods Limited के अंदर भी हमें last reading session में बले ही shares के अंदर लगबख 4 point की गिरावट देखने को मिली है लेकिन अगर आप इसकी भी पिछले कुछ time की performance को चेक करेंगे तो पिछले 6 महिने में ये share सिर्फ 3% की return और पिछले 5 साल में 418% तक की return इस share ने बना कर दिये है लेकिन अब फाइनली हिंदूस्तान Foods Limited को लेकर भी यहाँ पर बड़ी updates निकल कर आ रही है अपडेट्स भी आपर यहाँ पर आप देख सकते हैं long term की ACM लिस्ट के अंदर आपको हिंदूस्तान Foods Limited का भी नाम देखने को मिल रहा था बारवे नंबर पर अब उसे भी stage 2 से stage 1 के अंदर transfer कर दिया गया है तो finally FL India Limited हिंदूस्तान Foods Limited के अंदर अगर आपने investment कर रखा है या फिर इन दोनों shares के अंदर अगर आप investment करने का अमन बना रहे हैं तो यहाँ पर आपको Monday के दिन इन दोनों shares के अंदर काफी शांदर positive moment देखने को मिल सकते हैं दूसरी कमपनियों की भी बात करें तो उनके नाम भी आप यहाँ पर देख सकते हैं सबी कमपनियों के उपर से धीरे धीरे करके पाबंदी हटा रही है तो यहाँ पर FL India Limited के अंदर आपको Monday के दिन भी shares के अंदर शांदर अपर circuit देखने को मिल सकता है FL India Limited के अगर last trading session की भी बात करी जाए तो इस shares के अंदर आपको काफी शांदर order book में भी fresh buying आते हुए देखने को मिली थी volume based काम के भी बात करें तो FL India Limited के अंदर जो volume trade हुई थी जिसमें 91% quantity deliverable based पर उठाए गई थी अगर BAC के official website भी आप check करेंगे तो यहां पर तो हिंदुस्तान foods limited जो SM list है वो भी update हो चुकी है अब यह आपको shares SM list की stage 1 के अंदर देखने को मिल रहा है अगर FL India Limited की भी आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर यह shares भी आपको stage 1 के अंदर देखने को मिल रहा है चलिए दूस्तों बात कर लेते another shares के बारे में जिसका नाम है Tejas Networks Limited जबसे इस shares को जबसे इस company को Tata Group ने acquire करा है जबसे इस shares के अंदर आपको शांदर मुवेंट देखने को मिल रहा है Tejas Network पिछले एक मेने के अंदर अपने investors को लगबग 45% तक के multi-baker returns यहां पर बना कर यह company दे चुगी है अगर पिछले एक साल की performance को भी आप चेक करेंगे तो 583% तक के returns यहां पर यह company अपने shareholders को बना कर दे चुगी है इसी के साथ बात कर लें HFCL Limited की तो HFCL Limited के अंदर भी आपको बले ही last reading session में इस shares के अंदर 22% तक की गिरावट देखने को मिली थी लेकिन HFCL Limited भी पिछले 6 महिने के अंदर 225% तक के return अपने investor को बना कर यह company दे चुगी है और अगर पीछले 5 साल का chart button भी आप देखेंगे तो पीछले 5 साल में भी shares ने 414% तक के return यहां पर अपने investor को बना कर दिये है बात करें कि इन दोनों shares को लेकर क्या बड़ी updates निकल कर आ रही है तो आप देख सकते हैं यहां पर इन दोनों shares को लेकर भी SM list से जुड़ी बड़ी updates यहां पर निकल कर आई है जिसमें अगर सबसे पिले यहां पर बात करें HFCL Limited की तो HFCL Limited जो कि आपको long term की SM list की stage 4 के अंदर देखने को मिल रहा था उसे 11 October 2021 से stage 3 के अंदर transfer कर दिया गया है आति साथ अगर तेजस network की भी बात करें तो तेजस network का नाम भी आपको यहां पर stage 3 से जिसे SM की list की long term में रखा गया था उसे stage 3 से transfer करके stage 2 के अंदर transfer कर दिया गया है और यह effective आपको 11 October 2021 से देखने को मिलने वाला है यदि आपने HFCL Limited के अंदर investment कर रखा है तो जिसा कि आपको पता है कि next week इस shares के लिए बहुत ज़्यादा important होने वाला है कि Monday की दिन आपको HFCL Limited से जुड़ी दो बड़ी updates देखने को मिल रही है याने कि सबसे बेली updates HFCL Limited का shares ACM Lister से बाहर आती हुए हमें देखने को मिल रहा है है और साथ ही साथ मंड़े के दिन हमें इस shares के financial result quarter 2 के भी आते हुए देखने को मिलने वाले हैं जिस कारण से इस shares के अंदर आपको again upper circuit भी देखने को मिल सकता है लेकिन अगर यहाँ पर promoter place के ratio की बात करें तो definitely यह थोड़ा सा यहाँ पर दिक्कत देने वाला है अगर HFCL Limited के promoter place के ratio का आप देखेंगे तो 44% इनके जो shares से वो place में हमें देखने को मिलते हैं इसी के साथ अगर Tejas Network की बात करें तो Tejas Network को भी जो ASM Lister से जुड़ी बड़ी update यहाँ पर निकल कर आई है उसके बाद आपको इस shares के अंदर भी शांदार moment देखने को मिल सकते हैं Tejas Network के लिए भी यहाँ पर जो next week में 20 October 2021 की date बहुत ज़्यादा special होने वाले हैं क्योंकि quarter 2 के result आपको Tejas Network के 20 October के दिन देखने को मिलने वाले हैं तो यदि आपने इन 4 shares के अंदर investment कर रखा है तो यहाँ पर आप Monday के दिन इन shares को pick करके चल सकते हैं साथी साथ अपनी watch list में भी aid करके चल सकते हैं चलिए दूस्तों उमीदे आपको वीडियो और update पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो और update पसंद आई हैं तो इसे like और share करना मत भूलेगा साथी साथ अगर आपने अभी तक हमारे टेलिग्राम चैनल को join नहीं क्या है तो link आपको description box में मिल जाएगी मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए stay connected, stay updated